आज मैं लेकर के आई हूँ आप सबके लिए आम की खट्टी मीठी चटपटी सी चटनी की recipe. और आपने अगर इसे एक बार बना लिया तो आप इसे साल भर तक बिना फ्रिज के स्टोर करके रख सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बन करके तैयार होती है और बनाना इसे बहुत ही आसान है। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। तो आम की खट्टी मीठी चटपटी सी चटनी बनाने के लिए मैंने लिए हैं डेढ़ किलो आम। और आम को छीलने से पहले मैंने आम को लगभग एक घंटे के लिए पानी में भिगो करके रखा था और उसके बाद अच्छे से कपड़े से पोंछ लिया है। और आम का जो ऊपर का डंठल होता है ना, उसे हटाते हुए इस तरीके से आपको आम छील करके तैयार कर लेने हैं। मैंने सारे आम छील लिए हैं और छीलने के बाद अब आम को करेंगे कद्दूकस। तो कद्दूकस करने के लिए जो बड़ा वाला कद्दूकस होता है ना, वो आपको लेना है ताकि जो आम हम कद्दूकस कर रहे हैं उसके बड़े बड़े लच्छे आ सके। अगर आप मीडियम साइज़ वाले कद्दूकस या छोटे वाले से करेंगे तो जब आप उसे पकाएंगे ना तो आम बहुत आ, मसी हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके से बड़े बड़े लच्छे करने हैं। इससे जो चटनी है ना वो बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में भी और देखने में भी। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने पूरे आम को इस तरीके से कद्दूकस करके तैयार कर लिया है। इसे साइड में रखते हैं। अब यहाँ पे ना तो मैं चटनी में डालने वाली हूँ गुड़ ना ही चीनी। इसके लिए मैंने यहाँ पे धागे वाली मिश्री ली है और इसके धागे हटा करके बस इसे मैं कूट लूँगी। इसे आपको पीसना नहीं है, कूट लेंगे और फिर जब हम इसे पकाएंगे ना तो ये मेल्ट हो जाएगी। तो बस अब इस मिश्री को डाल देंगे कद्दूकस किए हुए आम में। तो यहाँ पे मैंने एक किलो मिश्री को कूटा था, लेकिन मैं केवल 800 ग्राम ही डाल रही हूँ। अगर मुझे थोड़ा मीठा कम लगेगा तो मैं फिर और ऐड कर लूँगी। तो यहाँ पे मिश्री या चीनी जो भी आप लेते हैं वो अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा ले सकते हैं। तो अच्छे से इसे पहले मैंने मिक्स कर लिया है और अब इसे मैंने गैस पर चढ़ा दिया है। गैस का फ्लेम अभी मैंने किया है मीडियम हाई। तो जब तक मिश्री अच्छे से घुल ना जाए ना तब तक आपको इसे चलाते हुए मीडियम हाई फ्लेम में इस तरीके से पकाना है। तो आप देख सकते हैं सारी मिश्री जो है अच्छे से मेल्ट हो गई है, मतलब अच्छे से घुल गई है। तो बस अब फ्लेम को कर लेंगे मीडियम में और इसे ना आपको चलाते हुए ही पकाना है। बीच बीच में एक मिनट के लिए आप छोड़ सकते हैं, लेकिन अगर आप चलाना छोड़ देंगे ना तो ये नीचे से लगने लगेगा। तो बस इसे इसी तरीके से बीच बीच में चलाते हुए पकाएंगे, मतलब एक मिनट के लिए आप छोड़ सकते हैं, फिर इसे चलाएं। तो इसे अभी पकने देते हैं, मैं बीच बीच में चलाती रहूंगी। तब तक बना लेते हैं चटनी के लिए एक चटपटा सा मसाला। इसके लिए मैंने ना लगभग दो चम्मच लिया है सौंफ, एक छोटा चम्मच मैंने जीरा लिया है और लो फ्लेम में एक अच्छी सी खुशबू आने तक दोनों चीज़ों को भून लेंगे। तो दोनों चीज़ें अच्छे से भुन गई हैं। तो मैंने गैस का फ्लेम बंद करके इसमें काली मिर्च के कुछ दाने डाल दिए हैं और इसी के साथ में इसमें आधा छोटी चम्मच डालेंगे अजवाइन। तो अजवाइन और काली मिर्च को आपको भूनना नहीं है, गैस का फ्लेम ऑन करके बस गर्म पैन में हल्का सा चला लेंगे। तो बस यहाँ पे ये मसाले हो गए हैं तैयार। इन्हें मैं निकाल लूँगी प्लेट में और ठंडा होने दूंगी। ठंडा होने के बाद फिर हम इन्हें पीसेंगे। और यहाँ पे ये देखिए आम भी जो है वो पक रहा है। तो इसे इसी तरीके से मीडियम फ्लेम में आपको पकाना है और 15 मिनट में ये चटनी बन करके तैयार हो जाती है। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है।
अब यहाँ पे ये जो हमने मसाले भून करके रखे थे इन्हें पीस लेंगे। तो इसे डालेंगे ग्राइंडिंग जार में। और यहाँ पे ना मैंने मसालों को बिल्कुल महीन पीस करके तैयार किया है, लेकिन आप दरदरा भी पीस सकते हैं अगर आपको मसालों के कुछ मतलब बाइट चाहिए, लेकिन बच्चे नहीं खाते हैं इसलिए मैंने बिल्कुल महीन पीसा है। अब यहाँ पे ये देखिए आम जो है ना उनने अपना कलर चेंज कर दिया है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ, मतलब आम बहुत अच्छे से पक गए हैं। तो ये देखिए मैं आपको पास से भी दिखा रही हूँ, तो इनका कलर चेंज लग रहा है ना आपको, और ये अच्छे से पक गए हैं। आप चाहें तो एक बार हाथ से भी चेक करके देख सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पे एक अच्छे से कलर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, साथ में जो मसाला पीसा था ना वो मैंने इसमें डाल दिया है। एक छोटा चम्मच काला नमक और एक छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने डाला है सादा नमक। तो नमक यहाँ पे आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा डाल सकते हैं, पहले कम डालिएगा, अगर फिर लगेगा आपको तो फिर आप इसमें थोड़ा नमक और ऐड कर दीजिएगा। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर। इलायची पाउडर से बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा चटनी में। अच्छे से मिक्स करके इसे दो से तीन मिनट के लिए और पका लेना है और इसे बहुत ज़्यादा आपको गाढ़ा नहीं करना है, बस इतना ही करना है। तो यहाँ पे चटपटी सी आम की चटनी बन करके हो गई है तैयार और मैं गैस का फ्लेम बंद कर रही हूँ और चटनी को ना बहुत अच्छे से अभी ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद फिर आप इसे जार में स्टोर करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे चटनी बहुत अच्छे से ठंडी हो गई है, बहुत ही अच्छा इसमें कलर आया है। और आप ना इसे रोटी पराठे किसी के भी साथ में खाएंगे, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। तो बस आप इसे किसी साफ जार में स्टोर करके रखिए। जार में पानी नहीं होना चाहिए, अच्छे से साफ होना चाहिए। एक बार धूप दिखा के फिर चटनी को उसमें रखें और साल भर इसे आप इसी तरीके से रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो आप भी आम की इस चटपटी सी चटनी की recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी recipes अच्छी लगती हैं तो आप Amazing kitchen recipes को कर लें सब्सक्राइब। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी recipes कैसी लगती हैं। Thank you for watching video.